Hello friends, welcome to Mamta Mishra and cooking. Friends, आज महाशिवरात्रि है और आप सबों को महाशिवरात्रि की ढेरों शुभकामनाएं। और शिवरात्रि है तो फिर कुछ ऐसा बनना चाहिए जो भगवान शिव को अर्पित किया जा सके। तो चलिए बनाते हैं शिवरात्रि स्पेशल shakarkand ka halwa, जो बहुत ही हेल्दी और डिलीशियस दोनों होता है। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना।
shakarkandi ka halwa बनाने के लिए हमने शकरकंद को पहले बॉईल कर लिया है। नॉर्मल कुकर में पानी डालिए और इसको एक सीटी आने तक बॉईल कर लीजिए और फिर जैसे मैं दिखा रही हूँ वैसे आप इसको छील लीजिए। हाँ देखिए इस तरह से आप पूरा का पूरा शकरकंदी, दो शकरकंदी था मेरा, 400 ग्राम के करीब है दो शकरकंदी मिलाकर, और तो 400 ग्राम मैंने शकरकंदी लिया है। इसको अच्छी तरह से छील भी लिया। अब इसको देखिए, फॉक होता है ना अपना, घर में हम यूज करते हैं कांटे वाली चम्मच, तो उसके मदद से आप इस तरह से दबा दबा करके शकरकंदी को मैश कर लीजिए। ये बहुत इजीली, अम, टूट जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं देता है। बस हल्का सा प्रेशर देंगे। बस ये देखिए मैंने सारे के सारे दो शकरकंदी थे मेरे, उनको अच्छी तरह से मैश कर लिया है। अब इसे हम एक साइड में रख देंगे और एक पैन में हम हाफ टेबल स्पून के करीब घी लेंगे, देसी घी। आप अगर, मैं फास्ट के लिए बना रही हूँ, नहीं तो आप नॉर्मल कोई भी तेल ले सकते हैं। और ये थोड़े ड्राई फ्रूट्स मैंने कट कर लिए हैं बारीक, उनको मैं डाल रही हूँ। ड्राई फ्रूट्स आप अपनी पसंद का ले सकते हैं। मैंने पिस्ता, काजू और बादाम लिया है। एक से दो मिनट लगेगा ड्राई फ्रूट भुनने में। इसके बाद मैं इसको निकाल लूंगी। अब मेरा ड्राई फ्रूट हो गया है, मैं इसको दूसरे बर्तन में निकाल लूंगी और फिर उसी पैन में मैं दो चम्मच देसी घी फिर से डालूंगी और फिर इसमें अच्छी तरह से मैश किया हुआ जो शकरकंदी है ना, वो हम डाल देंगे भुनने के लिए, क्योंकि उसको भी तो सेकना है अच्छी तरह से। तो हमने शकरकंदी इसमें अच्छी तरह से डाल दिया है और हमें घी स्टार्टिंग में दो चम्मच ही लगेगा। अगर बाद में रिक्वायरमेंट होगी तो मैं थोड़ा बहुत घी डालूंगी और जब मैं डालूंगी तब मैं आपको बताऊंगी। तो ये सारे शकरकंदी इसमें आ गए हैं। अब मैं शकरकंदी को अच्छी तरह से भून लूंगी। दस मिनट तक इसको कंटिन्यूअस भूनना है, एकदम चलाते हुए, आप लगातार चलाते हुए इसको भूनिएगा। और हाँ, गैस को स्लो कर लीजिएगा। जब तक ये मैं भूनती हूँ तब तक मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट कर रही हूँ। फ्रेंड, अगर आपको हमारा चैनल, हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और पास के बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिए, जिससे न्यू नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले मेरे चैनल से रिलेटेड। हमें चलाते हुए दस मिनट हो गया है और शकरकंदी अच्छी तरह से भून भी गया है। अब इसमें मैं केसर वाला दूध डाल रही हूँ। मैंने केसर को दूध में भिंगा करके रखा था और वो दूध मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ। इससे क्या होता है ना, बहुत अच्छा कलर आ जाता है हलवे का, तो इसलिए मैं केसर को डाल रही हूँ इस तरह से। और इसके साथ ही हम नॉर्मल दूध, हम जो रहता है ना, जो बिना केसर का है, वो दूध भी इसमें डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे।
आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा। और अगर आप केसर वाला दूध और ये दूध दोनों एक साथ मापेंगे तो दोनों मिला करके एक कप से थोड़ा सा कम रहेगा। तो इतना आप एक कप भी डाल देंगे तो कोई बात नहीं है। तो 400 शकरकंदी में हमने एक कप दूध डाला है। अब हम लोग इसमें शक्कर डालेंगे। शक्कर कितना पड़ेगा? तो शक्कर आप 100 ग्राम ही डालिएगा, क्योंकि शकरकंदी खुद भी मीठा होता है, तो इसलिए आप शक्कर थोड़ा कम ही डालिएगा। बाद में अगर आप टेस्ट करना चाहते हैं तो टेस्ट करके आप मिला सकते हैं, लेकिन इस वक्त आप 100 ग्राम ही शक्कर डालिएगा। और अच्छी तरह से शक्कर को और दूध को शकरकंदी के साथ अच्छी तरह से मिला लीजिए। ऐसे ही लगातार चलाते हुए आपको इसको मिलाना है और फिर वापस से आप गैस को तेज कर लीजिए, क्योंकि अब हमें सुखाना है ना, इसलिए हम गैस को तेज कर रहे हैं ताकि सुखाने का प्रोसेस थोड़ा फास्ट हो सके। और हाँ, लगातार चलाते रहिएगा। halwa में यही ज़रूरी होता है कि इसको लगातार चलाना रहता है। अब इसमें मैं हाफ टेबल स्पून के करीब इलायची पाउडर डाल दिया है। इलायची पाउडर ना हो तो आप इलायची कूट के भी डाल सकते हैं, जैसे भी आपके वो और अच्छा रहता है अगर आप कूट के डाल रहे हैं। मेरे पास इलायची पाउडर घर का बना हुआ इलायची पाउडर है तो मैं वो डाल रही हूँ। और ऐसे ही इस, इस वक्त ही आप इसमें ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं। जो भी ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद हो वो ड्राई फ्रूट, और जितने अमाउंट में पसंद हो उतने अमाउंट में आप डाल सकते हैं। ये मेरा halwa थोड़ा सूखा लग रहा है मुझे, तो मैं अब इसमें एक चम्मच घी डाल दूंगी। और हाँ, घी साइड में डालिएगा जिससे कि ये मिक्स होने में ज़्यादा इजी हो। और इसको लगातार वैसे ही आप चलाते रहिए। ये शकरकंदी बहुत अच्छा गुड सोर्स होता है ए, सी और बी फाइव विटामिन्स का। लो कैलोरी होता है जो वेट लॉस में बहुत हेल्प करता है। तो इसके फायदे भी बहुत हैं और टेस्टी तो इतना अच्छा होता है कि आलू का halwa भी फीका पड़ जाए इसके आगे। तो इस तरह से आप अब देखिए मेरा बन करके बिल्कुल रेडी हो गया है। अब मैंने गैस को बंद कर लिया है और सर्विंग के लिए चलते हैं। अब चलिए इसको सर्व करके देखते हैं कि halwa बना कैसा है और दिखता कैसा है। ये देखिए बहुत ही डिलीशियस होता है। और ये देखिए आपको दिख ही रहा होगा कि घी कैसे छोड़ रहा है ये। तो ये halwa तो आप इस बार महाशिवरात्रि पे जरूर बनाइए और सबको खिलाइए, खुद भी खाइए, भगवान को भोग भी लगाइए। बहुत ही टेस्टी होता है, सबको बहुत पसंद आएगी। और हाँ, मैंने ड्राई फ्रूट उस वक्त नहीं डाला था, अब मैं ड्राई फ्रूट इसके ऊपर डाल रही हूँ। और मेरा ड्राई फ्रूट थोड़ा तल के रखा था मैंने, तो वो आप ऊपर से डालेंगे तो बहुत ही बेहतरीन भी लगेगा और टेस्टी भी बहुत लगेगा। तो मैं इस वक्त ड्राई फ्रूट को ऐड कर रही हूँ और इसको हल्का सा स्पून के मदद से मैं दबा दे रही हूँ, जिससे कि ये और भी अच्छी तरह से उसके अंदर चला जाए हलवे में और बहुत ही प्यारा सा लुक भी दे। जितना खूबसूरत ये दिख रहा है ना, उससे कहीं लाजवाब ये टेस्ट में रहता है। तो आप ज़रूर से बनाइए इसे। और ये देखिए, एक स्पून में मैंने पास से आपको दिखा रही हूँ कि एकदम बहुत ही बेहतरीन बना हुआ है। तो इस शिवरात्रि बनाइए आप लोग। और इसी के साथ ये वीडियो मैं यहीं ख़त्म कर रही हूँ। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.